दयालु राजकुमारी और जादूगर। बहुत समय पहले की बात है। किसी नगर में एक राजा और उसकी दो दो जुड़वा राजकुमारियाँ रहा करती थीं, जो हर काम साथ ही करती थीं। एक बार राजा बहुत बीमार हो गया तो उसने सोचा, यदि मैं मर गया तो मेरी बेटियों और राज्य को कौन देखेगा? इसलिए उसने अपने प्रिय मित्र मलंग नरेश के बेटे राजकुमार अंगद से अपनी बेटियों का विवाह निश्चित कर दिया और कुछ ही दिनों बाद राजा की मृत्यु हो गई। मलंग देश संदेश पहुँचाया गया तो पता चला वहाँ का राजकुमार कहीं लापता हो गया है। राजकुमारियाँ अब अकेली हो गई थीं और खुद को किस्मत के हवाले कर राज्य की देखभाल में जीवन बिताने लगी। दोनों ही बहुत खूबसूरत और दयावान थीं। एक बार राज्य में सूखा पड़ गया और पशु पक्षी सब मरने लगे। राजकुमारियाँ बहुत दुखी हुईं। उन्होंने राज्य में वर्षा करवाने के लिए ये मुनादी करवा दी कि यदि किसी की बताई हुई पूजा या विधि से राज्य में फिर से वर्षा हो जाए तो वे इसके लिए तैयार हैं और जिसके द्वारा बताए उपाय से वर्षा होगी, उसे वे इनाम भी देंगी। चारों तरफ़ ये बात फैल गई और दूर दूर देशों से लोग नए नए उपाय लेकर आने लगे, पर कोई नतीजा नहीं निकला। प्रतिदिन लाखों पशु पक्षी और इंसान भूख प्यास से तड़पने और मरने लगे। राजकुमारियाँ बहुत परेशान हुईं। एक दिन शाम के समय एक जादूगर वहाँ आया और बोला, राजकुमारी की जय। आदरणीय राजकुमारी जी, आप बहुत ही दयालु हैं। आपकी अच्छी नीयत को देख मैं आपकी सहायता करना चाहता हूँ। मैं आपके राज्य में वर्षा ला सकता हूँ, पर आप दोनों में से किसी एक को मुझसे विवाह करना होगा। यदि आपको मंजूर है तो मैं उपाय करूँ। राजकुमारियाँ बहुत सोच में पड़ गईं, क्योंकि जादूगर ने एक अजीब सा फटा हुआ बदबूदार लबादा सा पहना हुआ था। दांतों में गंदगी साफ़ दिख रही थी। इससे शादी कोई राजकुमारी सोच भी नहीं सकती। फिर दोनों राजकुमारियों का विवाह मलंग नरेश के राजकुमार से उनके पिता मरने से पहले ही तय कर चुके थे। पर वह राजकुमार कहीं लापता हो गया था।
राजकुमारियों ने सोचा, राजकुमार तो वैसे भी लापता है तो क्यों ना अपना जीवन हम प्रजा के लिए कुर्बान कर दें? और जादूगर से कहा, ठीक है जादूगर, तुम हमारे राज्य में वर्षा कराकर हमारी प्रजा के दुख दूर करो, हम विवाह के लिए तैयार हैं, पर तुम्हें हम दोनों से ही विवाह करना होगा, क्योंकि हम एक दूसरे से अलग नहीं रह सकती। जादूगर मान गया और पूरी रात उसने तरह तरह की विधियों से पूजाएँ की और सुबह होते होते काली काली घटाएँ गिरने लगी और पौ फटते ही तेज रफ्तार से वर्षा होने लगी। सारा राज्य खुशी से झूम उठा। चारों तरफ़ राजकुमारी की जय, राजकुमारी की जय के उद्घोष लगे। लोग राजकुमारियों के त्याग की कहानियाँ सुनाने लगे और दूसरी तरफ़ राजकुमारियाँ बहुत परेशान और सहमी हुई थीं, क्योंकि उन्होंने विवाह को राज्य की खुशी के लिए मान तो लिया था, पर वो जादूगर जिसकी लंबी काली सफ़ेद दाढ़ी और बदबूदार कपड़े थे, विवाह को मन से तैयार न थी। पर फिर भी वो दोनों प्रजा और अपने वचन का मान रखने के लिए विवाह वेदी पर बैठ गईं और मन ही मन प्रार्थना करने लगी कि वह इस विवाह का ठीक से पालन भी कर सकें। तभी जादूगर भी वहाँ आ गया। उसने राजसी कपड़े पहने हुए थे, पर बाकी सब पहले जैसा ही था। गंदी लंबी दाढ़ी, काले सफ़ेद बाल, कंधे पर जादू का झोला और चेहरे पर अजीब सी मुस्कान। लोग उसे देखकर बड़े दुखी हुए कि उनकी प्यारी राजकुमारियाँ उनकी वजह से इस अजीब जादूगर से शादी करने जा रही थी और भगवान से तरह तरह की प्रार्थनाएँ करने लगे। राजकुमारी के जादूगर के गले में विवाह माला डालते ही चमत्कार हुआ और वह भयानक सा देखने वाला जादूगर एक खूबसूरत राजकुमार में बदल गया और वो कोई और नहीं, मलंग देश का खोया हुआ राजकुमार ही था। उसने दोनों राजकुमारियों से शादी कर ली। सभी लोग बहुत खुश हुए और राजकुमारियाँ भी खुशी और हैरानी से उसकी तरफ़ देखने लगी।
तब जादूगर ने कहा कि एक भयंकर जादूगरनी ने उसे जादू सिखाने का वादा किया था। पर जब उसने राजकुमार को जादू के लिए लोगों को मारने को कहा तो इस राजकुमार ने इनकार कर दिया और जादूगरनी ने गुस्सा होकर शाप दिया, जाओ, जिस जादू का तिरस्कार कर रहे हो, उसी के कारण वापस अपने रूप में आओगे। और जब मैंने आपकी मुनादी को सुना तो मैं यहाँ आ गया और राजकुमारियाँ आराम से राजकुमार और प्रजा के साथ रहने लगीं।